एक और तो गहलोत सरकार प्रदेश में स्वास्त सेवाओं के बुनियादी धांचे को मजबूत करने का दावा करती है खुद मुक्यमंत्री अशुक गहलोत अक्सर अपनी सभाओं में प्रदेश में स्वास्त सेवाओं में बेहतरी का दावा करते हैं लेकिन प्रदेश के सरकारी अस्पतालों की जमीनी हकीकत बड़े बड़े दावों से इतर नजर आती है धरातल पर गहलू सरकार के दावों के पोल खोलती तस्वीर देखनी हो तो चले आईए रासमंद के आमेट जहां के सामुदाइक स्वास्त केंद्र की हलत वाकई आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि जिस अस्पताल में आप रोगों का इलाज लेने के लिए जा रहे हैं या जाने की सोच रहे हैं वहां जाकर कहीं आपकी जान को खत्रा तो नहीं जी हां सही सुना आपने आमेट सामुदाइक स्वास्त केंद्र की जरजर हालत देख कर तो ऐसा ही लगता है मामला रासमंद के आमेट सामुदाइक स्वास्त केंद्र का है जहां COVID-19 वाड के ICU वाड की RCC की छद पूरी तरहां से तूट कर गिर गई वहीं अस्पताल में ही बरामदे की कई पट्टियां भी तूट गई गनीमत ये रही कि उस समय मौके पर कोई नहीं था जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया चिके साले के प्रभारी डॉक्टर सीपी सूरिया ने बताया कि बेपरजोय तूफान के सक्रिय रहने के दौरान आई बारिश के चलते छत गिरी है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या अस्पताल के प्रभारी को पहले से ये नहीं पता था कि अस्पताल की इमारत किस तरहां जरजर हालत में है और अगर उन्हें ये पता था तो फिर उन्होंने पहले उच अधिकारियों या प्रशासन को इमारत की इस हालत के बारे में अवगत क्यों नहीं कराया यहां RCC की छत तो गिरी दी साथ ही बरामदे की भी कई पट्टियां तूट गई फिलहाल मौके पर लोहे के पिलर लगाये गए हैं वही मामले की जानकारी C.M.CH को भी दे दी गई है और अस्पताल में गिरी छत को तुरंट ठीक कराने की मांग की गई है हमने परशासन को आगे इसकी सूचना दे जी गई है और लिखित में भी कारवे कही गई है बजट दे जिया गया है और तुरंट ठेंडर होती ही काम सुचना है बहराल आमीट सामुदाइक स्वास्त केंदर में तो बड़ा हादसा होने से बच गया लेकिन इस बात में कोई संदे नहीं है कि अगर अस्पताल की इमारत की हालत आगे भी यही रही तो बड़ा हादसा भी हो सकता है ऐसे में अस्पताल और स्थानिय प्रशासन को अस्पताल की इमारत पर तुरंट ध्यान देने की जरूरत है ब्यूरो रिपोर्ट पत्रिका टीवी